The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
Hello everyone, नमस्कार। आज हम बात करेंगे Energy Drinks के बारे में। जी हाँ, बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट्स और इवन क्रिकेटर्स को देख के आप लोग भी अपने बच्चों को और ख़ुद भी कई बार एनर्जी ड्रिंक्स, स्पोर्ट्स ड्रिंक्स खुले तौर पे पी जाते हैं। जब प्यास लगती है, जब कुछ एक्सरसाइज करते हैं, कुछ खेलते हैं या वैसे ही पीते रहते हैं बस काम करने के लिए, एनर्जी के लिए कि मैं काम कर पाऊँ पूरे दिन की जद्दोजहद में। लेकिन इस ड्रिंक के अंदर एक्चुअली क्या है, ये कितनी डेंजरस होती है और इसके पीछे की सच्चाई क्या है, आज हम जानेंगे कि Energy Drinks जो होती हैं मार्केट में, उनके पीछे का क्या काला सच है। सो, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. सारी जानकारी जैसे कि आपको पता है ट्रस्टेड होती है और यूएस नेशनल मेडिकल लाइब्रेरी से वेरीफाइड होती है। सो, आज का जो ट्रुथ है, जो सच्चाई है, वो ये है कि Energy Drinks जो होती हैं ये 1990 से शुरू हुई थी और वहाँ पर हंड्रेड्स ऑफ, आज की डेट में तो 100 से ज़्यादा ऑप्शंस हैं दुनिया भर में। और वहाँ Energy Drinks जो होती हैं ना, टीनेजर्स और बच्चों को टारगेट करते हैं, कॉलेज गोइंग बच्चों को और यंग लोगों को इंस्पायर करते हैं, काम करो, खेलो कूदो पीते जाओ, खेलो कूदो पीते जाओ। इवन फ्री में बांटे जाते हैं कई बार, बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट बना, अट्रैक्टिव बना के क्रिकेटर्स के हाथ में दे के, मगर इनके जो है काफ़ी हार्मफुल हेल्थ इफेक्ट्स हो सकते हैं, राइट। सो है क्या energy drinks? Energy drinks are different from the soft drinks. Soft drinks जो आप पीते हैं उनसे डिफरेंट हैं। स्पोर्ट्स ड्रिंक्स अलग होते हैं, Energy Drinks अलग होते हैं। सॉफ्ट ड्रिंक्स के अंदर जो है थोड़ी सी कैफीन होता है और स्पोर्ट्स ड्रिंक्स के अंदर विटामिन्स, कार्ब्स और शुगर भी होता है। And you should only drink these sports drink after an intense workout. एक अच्छी हैवी एक घंटे से ज्यादा की अगर आपने कोई स्पोर्ट्स खेला है, वर्कआउट किया, तब to restore your fluid balance आप ये ले सकते हैं। स्पोर्ट्स ड्रिंक उसलिए बनी है। Energy Drinks जो होती हैं वो ज्यादातर उनके अंदर कैफीन और विटामिन्स में लिस्ट तो किया जाता है कि है उसमें मेन इंग्रेडिएंट, तो इसलिए वो हेल्दी लिखती हैं, but that is false. Energy drinks जो है वो क्लेम करते हैं they will increase your focus, improve your performance, पर कई बार वो गलत क्लेम करते हैं। उसके अंदर जब टेस्ट करोगे वो सब जो विटामिन एंड ऑल होते हैं वो नहीं होते या ना के बराबर होते हैं। जो उसमें एक्चुअली में होता है वो क्या क्या होता है, what is what's in energy drinks. तो उसमें गुराना नाम का एक हर्ब हो सकता है, टॉरिन नाम की चीज हो सकती है, जिनसिंग हो सकता है, कार्निटीन हो सकता है। क्या चीजें हैं ये? गुराना ये बेसिकली ये टायर्डनेस प्रिवेंट करने के लिए यूज होती है, हर्ब है। It can improve mental speed, it is also use to promote weight loss, sexual desire. Guarana के अंदर अपने आप में ही, गौराना कह लीजिए, it has caffeine, it makes the total amount of caffeine जो बेसिकली एनर्जी ड्रिंक से उससे भी ज्यादा ये गुराना में होता है। टॉरिन एक सप्लीमेंट है जो मेमोरी और एंड्योरेंस के लिए यूज होता है। जिनसिंग एक होता है जो हर्ब है which can help reduce stress, strengthen the muscles and improve endurance. और कई बार एक सिनेफ्रिन नाम की एक खतरनाक हर्ब है, बिटर, बिटर ऑरेंज, जो actually can promote weight loss, वो यूज होती है, वो आपके हार्ट रेट सिंपैथेटिक सिस्टम को ओवर एक्टिवेट कर देता है। So that is also little, you know, this thing is little dangerous. L carnitine, L tartrate करके सप्लीमेंट्स कई बार उसमें होते हैं जो कि बोलते हैं they are to increase energy, memory, speed, to break down fat. Technically ऐसा कुछ नहीं करता ये खास, बहुत ज़्यादा हैवी डोज पे करता है जो आपको वहाँ नहीं मिल रहे। हर्बामेट करके कुछ चीज़ें भी डाली जाती हैं, स्टिमुलेंट डाले जाते हैं Energy Drinks में, which is use to prevent tiredness and improve mood. Ginkgo, ginkgo, ginkgo ऐसी चीज़ यूज की जाती है फोकस, टायर्डनेस के लिए। Even Saint John's wort is a herb to reduce stress and improve mood, right? All these actually ये हार्मफुल नहीं है अपने आप में अकेले, लेकिन जब इसे आप कंबाइन कर दोगे, इन सबको कंबाइन कर दोगे विथ कैफीन, सो एक साथ में ये आपको हेल्थ इश्यूज कर सकते हैं अगर आप इसे रेगुलरली ले रहे हैं, बिना कोई लॉजिक के ले रहे हैं। प्रॉब्लम क्या है, Energy Drinks जो है ये एफडीए के अंडर नहीं आते, तो इनको टेस्टिंग या इनके अंदर कोई लॉ कोई उनको पास नहीं करना पड़ता, ठीक है, बिकॉज फूड प्रोडक्ट दवाइयों में नहीं आते ये, इसलिए इनके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है, राइट, कोई कंट्रोल नहीं है। और ये जरूरी नहीं है कि जितना इसके अंदर हो इंग्रेडिएंट वो एग्जैक्ट उतना ही लेबल करें। There is no law on the product labels for this kind of, in this kind of product, right. Soft drinks अगर उसको देखेंगे तो उसमें 30 मिलीग्राम में तक आपको कैफीन मिल जाएगा पर सर्विंग। कॉफी के अंदर 100 मिलीग्राम्स मिल जाएगा और Energy Drinks के अंदर कहीं भी 100 से लेके 250 मिलीग्राम्स पर सर्विंग्स अकेली कैफीन होती है, यानी कि दो तीन कॉफी, दो तीन चाय, चार चाय के बराबर की कैफीन होती है, प्लस उतने सारे स्टिमुलेंट्स जो अभी बताएँ वो। और एडवर्टाइजिंग तो ऐसी देखोगे कि भाई पता नहीं कितना ही खतरनाक है, and they can actually be very dishonest. Energy drinks के लिए कई बार वो sports stars, rock stars, it gives you wings और party like a rock star, as energy you need, ऐसे क्लेम्स, फॉल्स क्लेम देते हैं कि उसके बगैर आप मजा कर ही नहीं पाओगे, right. And we as doctors we actually worry about the dangers of high, जितना ज़्यादा ले लेते हैं। कई लोग आते हैं, हमने 2-3 रेड बुल पी ली, दिक्कत हो गई थी, मैं तो बहुत परेशान हो गया सर, क्या करूँ, खट्टे डकार आ रहे हैं, एसिडिटी हो रही है। Side effects person to person differ करते हैं, अमाउंट पे डिफर करते हैं, कौन सी टाइप की आपने Energy drink ली उस पर डिपेंड करते हैं, उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स क्या थे उसमें डिफर करते हैं, प्लस उसके इंग्रेडिएंट्स जो है पक्के पता भी नहीं है। तो क्या क्या हो सकता है आपके सीएनएस से लेके visual, ear, skin, heart, gastric, respiratory, muscle, सब में प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। चेस्ट पेन हो सकता है, एंक्शियसनेस हो सकता है, nervousness, dizziness, inability to fall asleep, नींद नहीं आना, जिटर्स हो सकते हैं। You can even you know वहां पे वेट गेन हो सकता है बिकॉज, uh, डायबिटीज वालों में शुगर लेवल्स हाई हो सकते हैं बिकॉज Energy Drinks में शुगर भी होती है। डेंटल इश्यूज आ सकते हैं, किसी को डायरिया हो सकता है, किसी का पेट खराब हो सकता है, किसी को इशू हो सकता है कि वो उसके बाद में खाना ही ना खाएं, सिर्फ एनर्जी ड्रिंक करके चलते जा रहे हैं। स्टमक एक, पेट, सर में दर्द, ऐसी चीजें हो सकती हैं।
So serious issues can also happen. किसी की छुपी हुई बीमारी एग्रवेट हो सकती है। किसी हार्ट पेशेंट्स को आप दे दोगे एनर्जी ड्रिंक, उनकी हार्ट रेट बढ़ जाएगी, उनको मेजर इशू आ सकता है। So energy drinks are not really for everybody, it has health attacks. Addiction भी होता है उसका। Energy Drinks ले लेके ले लेके, जैसे कैफीन का एडिक्शन, उसका एडिक्शन, उसके बगैर काम ही नहीं करा पाता, काम ही नहीं किया जाता। जिनका already blood pressure higher side रहता है, energy drink रेगुलर लेने से हाई ब्लड प्रेशर और बढ़ सकता है। जिनको ब्रेन के अंदर सीजर्स की प्रॉब्लम है, किसी को न्यूरोलॉजिकल इश्यू, उनके सीजर्स बढ़ सकते हैं, हार्ट प्रॉब्लम्स आ सकती है। Many people report rapid heart beat, जिनको, जिनके मेजर, मेजर जो यूज करते हैं, जो अनइवन हार्ट बीट आती है उससे अगर आप ज़्यादा यूज कर लें तो। सो रेयर केसेस में हार्ट फेलियर भी हो सकते हैं और रेयर केस में डेथ भी हो सकती है overdose of these kind of Sting wing जो होता है ना, ज़्यादा पी लिया, ज़्यादा खा लिया। सो यू कैन सी, अगर सर्च करोगे तो डेथ ड्यू टू ऐसी Energy Drinks के वजह से डेथ होती है, ये भी आपको रिपोर्ट्स में दिख जाएगी, कई सारे न्यूज़ में दिख जाएगी। एंड चिल्ड्रन, बच्चों को इतनी कैफीन इतना ज़्यादा नहीं देनी होती भैया, उनको तो हम किसी बच्चे को बोलोगे ले चार कॉफ़ी पी ले, नहीं बोलोगे ना, तो वैसी है ये, ज़्यादा ज़्यादा एनर्जेटिक वो उठा के एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक ड्रिंक पे ड्रिंक खाए जाते हैं, एक्सरसाइज की नहीं है, बगल में बैठे हैं, मूवी देख रहे हैं, ये कर रहे हैं, पिए जा रहे हैं, क्या मतलब हुआ? So energy drinks, sports drinks, sports drink का रोल है, कोल्ड ड्रिंक का कोई रोल नहीं है, स्पोर्ट्स ड्रिंक का रोल है, एक घंटा एक्सरसाइज करी तब जाके आप रिप्लेनिश करने के लिए स्पोर्ट्स ड्रिंक ले रहे हो। एनर्जी ड्रिंक क्या होती है? It is harmful for you, right? It is harmful for people who have heart condition, it is harmful for people who have asthma, it is harmful for everybody who drinks it for their own sake कि भाई एनर्जी चाहिए। No, it's not for that, it's not meant for that, should not be used for that. American Academy of Family Physicians ने यहाँ तक बोला है कि एफडीए को इसके लिए गाइडलाइन बनानी चाहिए, लेबल्स को चेक करना चाहिए कि लेबल सच्चे हैं कि नहीं है, product should be tested and controlled. ये बहुत गलत मार्केटिंग होती है जो खासकर 18 से नीचे के बच्चों को होती है, बिकॉज देयर वो बहुत ज़्यादा ओवर भी कर सकते हैं इसको, पढ़े पढ़ते हुए रात भर में चार चार रेड बुल ले ली, ये ले ली, वो ले ली, एंड देन नेक्स्ट डे दो दिन सोए नहीं। That's wrong, that's wrong, just wrong. So be cautious, right? जब तक कोई गवर्नमेंट एजेंसीज इस चीज़ को रोकती नहीं है, तब तक अपने आप को, अपने बच्चों को, अपने दोस्त को, अपने भाई को, अपनी बहन को थोड़ा सा सावधान रखिए। Talk to your kids about this problem. अगर हेल्दी डाइट यूज़ करना चाहें, रेगुलर स्लीप सबसे ज़रूरी है, एक्सरसाइज ज़रूरी है। ये इतनी सारी शुगरी ड्रिंक्स, इसमें इतनी सारी कैफीन और स्टिमुलेंट्स का कोई रोल नहीं है। अपनी सिंपल सी एक चाय या एक कॉफ़ी बहुत अच्छी क्या है, स्टिमुलेंट है आपके लिए, उससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। उसके भी अपने खुद के साइड इफेक्ट्स हैं चाय कॉफ़ी कैफीन के, वो भी अलग से वीडियो हमने बना रखे हैं। सो डोंट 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 डू कि नेचुरल एनर्जी, नेचुरल एनर्जी, सारी दुनिया भर की नेचुरल एनर्जी एक साथ। अब देखो ऐसा है, नींबू भी नेचुरल है, आंवला भी नेचुरल है, लेकिन सारे के सारे ऐसी खट विनेगर भी नेचुरल है, इसका मतलब सारे मिला के एक साथ तो नहीं पी जाओगे ना कि सब मिला के एक साथ ना। अभी एक चीज का एक काम होता है, सारी दुनिया भर की खट्टी चीजें मिला के नेचुरल खट्टा, ये क्या होता है, right? So don't do that, okay? So हर चीज का अपना रोल है, सो बी कॉशियस। जो स्टूडेंट हैं एग्जाम्स के दिन पे प्लीज रिमेंबर, एक दो चार घंटे अगर ये आपको एनर्जी ज़्यादा भी देते हो, उसके बाद जिटरीनेस रहती है, सोते नहीं हो, रिकवर नहीं होगा, कुछ याद भी नहीं रहेगा, ठीक है। So use for energy use of energy drinks, इसको आ, बिल्कुल सख्त तरीके से आ, बोलते हैं, it should not be use for recreational purposes and for any other things. वो Energy Drinks हेल्दी ड्रिंक्स के हिसाब से तो बेचनी नहीं चाहिए and should be only an options. वो should not be, you know, energy energy drink should not be an option. Uh, Indian Federation of State High School Association also states कि the National Federation कह रही है कि students athletes should not use energy drinks. That is gone. They can make sick kids and unable to perform because rest नहीं मिलेगा, energy levels नहीं आएंगे, and some energy drinks, some ingredients can actually show up on the drug test and फिर उनके परफॉर्मेंस भी खत्म हो सकती है, राइट? सो क्या कर सकते हो आप, right? There is a dangerous trend nowadays, right, to drink energy drinks, to be cool, to mix with them, mix, mix them with alcohol. ये और ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा। सो, अगर अल्कोहल के साथ मिक्स कर दोगे, यू विल नॉट नो कि आपने कितनी पी ली, आपको चढ़ेगी ही नहीं। आप ज़्यादा पी लोगे, दो की जगह तीन की जगह चार की जगह छः की जगह आठ पी लोगे, और फिर जब एनर्जी ड्रिंक का असर होगा, अल्कोहल का असर, तो फिर ऐसी की तैसी हो जाएगी। So it's very bad choice to drink alcohol और with caffeinated drinks. Very bad, very bad. So do not mix energy drinks with anything or illegal drugs या any smoking, alcohol. It's very very bad for you. देखो भी हम तो बता ही सकते हैं, है ना। So talk to a doctor. अगर आप या आपके दोस्त या आपको किसी को भी एनर्जी ड्रिंक की वजह से कोई हेल्थ कंसर्न है, कोई सिम्टम हो रहे हैं, हो सकता है आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत हो। आप कितनी कैफीन सेफली ले सकते हो उसके ऊपर हमारे वीडियोस देखो आपकी उम्र के हिसाब से। एनर्जी ड्रिंक्स किस कितनी कैलोरीज होती हैं, क्या क्या होता है उसका लेबल पढ़ो, अलग-अलग लेबल पढ़ो। एंड अगर आपको सीरियस इश्यूज हो रहे हैं तो आप एनर्जी ड्रिंक से दूर रहो। Please please share this video. Energy drinks खतरनाक हो सकती हैं और एक आधा लेने से कुछ नहीं होता, बट रेगुलर इसकी लत मत लगवा लीजिए, ठीक है। So this is a video which people searched for and that's why we had to make. So I hope this helps. Thank you so much. Stay connected, stay healthy.